आज मैं लेकर के आई हूँ एक बंगाली रेसिपी पॉम्फ्रेट सरसों fish curry. ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है और ये फ़िश खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। तो आप इस fish curry को, वैसे तो इस यह fish curry बहुत तरीक़ों से बनाई जाती है, आज मैं इसे लेकर के आई हूँ सरसों वाली ग्रेवी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार रेसिपी को। पॉम्फ्रेट सरसों fish curry बनाने के लिए मैं यहाँ पे ये फ़िश ले ली हूँ, जिसे कि हमें अच्छी तरह से पहले धो लेना है। तो ये देखिए, वैसे दिखने में बहुत खूबसूरत लगती है। इसके ऊपर हमें क्या करना है ना, हल्दी का पाउडर डाल देना है और साथ ही में हमें इसके अंदर नमक भी डाल देना है, यानी कि हल्दी और नमक डालकर इसे हम मतलब दोनों साइड से अच्छी तरह से मैरिनेट कर लेंगे। तो इस फ़िश को हम यहाँ पे अच्छी तरह से चारों तरफ से मैरिनेट कर लिए हैं। ये देखिए, अभी मैरिनेशन करने के बाद से हमें इन्हें रख देना है साइड में। तब तक यहाँ पे हम मसालों की तैयारी कर लेंगे। इसके लिए हमें काली पीली सरसों और साथ ही हमें कुछ हरी मिर्चें लगेंगी। तो यहाँ पे मैं कुछ ये काली वाली सरसों ले ली हूँ। आप दोनों वाली सरसों को जो होते हैं ना, दोनों का मिक्स करके यूज़ करें। आप पीली सरसों थोड़ा सा ज़्यादा ले लें या काली सरसों थोड़ी सी कम लें, लेकिन आप ये दोनों को मिक्स करके ही यूज़ करें। साथ ही में इसके अंदर हमें कुछ हरी मिर्चें भी डाल देनी है, जिनके हम इस तरह से बीच से तोड़ के डाल देंगे। आपको जितने भी स्पाइसेस खाने हैं ना, उसके अकॉर्डिंग आप इसके अंदर हरी मिर्चें डाल दें। और इसके अंदर हमें थोड़ा सा नमक डाल देना है और इसके अंदर पानी डाल के हमें इसका एकदम फाइन पेस्ट रेडी कर लेना है। नमक डालने से क्या होगा ना, सरसों का जो तीतापन होता है ना, वो ख़त्म हो जाएगा। तो इसके अंदर हमें इस तरह से इसका पेस्ट रेडी कर लेना है।
तो सरसों का पेस्ट रेडी करने के बाद से हमें क्या करना है ना, इसे छान लेना है। जी हाँ, हम इसे छान के ही यूज़ करेंगे। तो क्या करें, आप इसे पहले एक बड़े से किसी बर्तन में निकाल लें और आपकी ग्राइंडर में जितने भी मसाले लगे हों उस आप उसमें पानी ले लें और थोड़ा और एक्स्ट्रा पानी डाल दें ताकि ये छानने में और हमें सुविधा हो। तो इसके लिए इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे और इसे पूरा एकदम थिक बना देंगे। तो ये देखिए, ये इसके बाद आप इसे किसी छन्नी की हेल्प से या फिर आप किसी पतले से कपड़े की हेल्प से आप इसे अच्छी तरह से छान लें। तो यहाँ पे मैं ये छन्नी का यूज़ कर रही हूँ और इसे हम इस तरह से मिक्स करते हुए एक स्पून की हेल्प से हम इसे छान लेंगे। तो आप इस तरह से मिक्स करते हुए इसे पूरा अच्छी तरह से छान लें। तो हम इसे इस तरह से फेंटते जाएंगे, फेंटते जाएंगे और ये देखिए लास्ट में ये जो निकला हुआ है इसे हमें फेंक देना है। तो मैं इसे बहुत ही अच्छी तरह से छानने के बाद इसे फेंक दे रही हूँ। तो सेम इसी प्रोसेस में हम इस सरसों के मसाले को हम पूरी तरह से छान लेंगे। तो हम इसे पूरा अच्छी तरह से छान लिए हैं, ये देखिए। और इसमें जो भी ये निकले हुए हैं ना, इसे हमें फेंक देना है। अभी हमारी क्या होगी ना, जो ग्रेवी होगी बहुत स्मूथ होगी, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होगी। तो आप सरसों का जो पेस्ट कर रहे हैं ना, तो उसे आप छान के यूज़ करें, वो डाइजेशन में भी अच्छा होता है। तो आप सरसों को छान ले पहले।
इसके बाद क्या करेंगे ना, हम यहाँ पर एक कढ़ाई रख देंगे और कढ़ाई में हमें सरसों का तेल डालना है। तो हम यहाँ पे तेल को डाल देना है। पहले हम फ़िश को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा ना, इसके बाद हम इसके अंदर इस पॉम्फ्रेट fish fish को हम डाल देंगे और इसे दोनों साइड से पलट के इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई करके इस फ़िश को फ्राई कर ले। वैसे इसे ढकने की ज़रूरत नहीं होती है, आप बस इसे दोनों साइड से अच्छी तरह से फ्राई कर ले। तो ये देखिए, ये जो फ़िश है ना, ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है। आ, इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। सेम इसी प्रोसेस में मेरे पास जितने भी फ़िश के पीसेस हैं ना, हम उन सारे चीज़ों को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो मैं इस तरह से दो दो डाल के अच्छी तरह से फ्राई कर लेती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे जो ये pomfret fish है ना, ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। इसे हम रख देंगे साइड में। इसके बाद हमें सेम इसी कढ़ाई में यहाँ पे डाल देना है काला जीरा और जिसे मंगरेल भी कहते हैं, और साथ ही में हम यहाँ पे कुछ सूखी लाल मिर्च डाल देंगे, जिसे मैं पीस से तोड़ के डाली हूँ। इसके बाद हमें इसके अंदर जो हमारा छाना हुआ जो सरसों है ना, जिसे हमने छान के रेडी करके रखे थे ना, उस मसाला को हम इसके अंदर डाल देंगे। इसके बाद क्या करना है, मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर हमें डाल देना है हल्दी का पाउडर। इसमें हम हल्दी का पाउडर डाल दे रहे हैं। साथ ही में हम इसके अंदर नमक भी डाल देंगे, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर नमक डाल दें। इसके बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना है। आप बस हल्दी नमक डाल दें, सरसों का पेस्ट डाल दें, अच्छी तरह से इस मसालों को चलाते हुए पका लें जब तक कि मसालों में से तेल अलग ना हो जाए। तो हम इन मसालों को पकने देंगे। इस तरह से उबाल आना भी शुरू हो गया है, तो आप इसी तरह से हाई फ्लेम पे इसे पका लें। तो यहाँ पे उबल रहा है, अब धीरे-धीरे पक जाएगा मसाला भी। तो ये देखिए यहाँ पे ये उबलते उबलते बहुत ही अच्छी तरह से मसाला जो है ना ये पक चुका है। एकदम मसालों में से तेल अलग होना शुरू हो गया है। मसाले भी दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं, आप खुद ही देख सकते हैं। तो इस तरह से करके हमें क्या करना है ना, इन मसालों को अच्छी तरह से हमें पका लेना है। तो एकदम मसालों में से पूरा तेल अलग होना शुरू हो चुका है। थोड़ा टाइम के लिए और पका लेंगे, ढक्कन को लगा देते हैं, क्योंकि जब मसाले पक गए हैं ना तो ये ऊपर की तरफ छींटे मार रहे हैं मसाले, इसके लिए मैं हम इसे ढक के पकाएंगे और इसे फिर से चला लेते हैं। तो ये देखिए अभी मसाले बहुत ही अच्छी तरह से पक चुके हैं। जो सरसों का मसाला है ना, ये बहुत अच्छा से रेडी हुआ है पक के। इसके बाद हमें इसके अंदर डाल देना है गर्म पानी। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसके अंदर गर्म पानी डाल दें। आप पानी उसी, उसी हिसाब से डालें ताकि मछली भी थोड़ी सी कुक हो जाए, अच्छी तरह से उबल जाए और मसाले भी हमारे थोड़े थिक हो जाए, तो आप ज़्यादा पानी भी ना डालें। तो जैसे ही इसमें उबाल आना शुरू हो जाएगा, हमें इसके अंदर डाल देना है ये फ्राई किए हुए फिशेस को। तो हम इसके अंदर ये फ्राई किया हुआ मछलियों को डाल देते हैं और डालने के बाद से हमें इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इन्हें हम, और इसमें हमें इस तरह से हरी मिर्चें भी डाल देनी है।
तो आपको जितना भी तीखा पसंद हो आप बीच में थोड़ा सा चीरा लगा के आप इसके अंदर हरी मिर्चों को भी डाल दें। और इसमें लाल वाली सूखी मिर्च वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं होती है, हम बस उसे फ़ौरन में यूज़ किए थे। और हम यहाँ पे ढक्कन को लगा देंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम करके आहिस्ता आहिस्ता करके हम इसे पकने देंगे और थोड़े टाइम बाद फिर हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे। अगर ग्रेवी ज़्यादा पतली हुई तो फिर हमें उसे थोड़ी सी और गाढ़ी कर लेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे जो ग्रेवी है ना अभी भी बहुत पतली है, तो मैं इसे थोड़ा और थिक करना चाहती हूँ, तो इसे हम फिर से ढक देंगे और थोड़े टाइम बाद फिर से चलिए ढक्कन को हटा लेते हैं। आप बीच-बीच में फ़िश को चेक करते रहें। अभी इसे फिर से हम चला लेंगे और इसे चलाने के बाद से ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ये गाढ़ी हो चुकी है। ये देखिए बहुत ही अच्छा गाढ़ा हुआ है यहाँ पे। तो ये, ये कंसिस्टेंसी जो है ना एकदम परफेक्ट है। ये देखिए, तो अभी हमें क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और ये हमारी पॉम्पलेट सरसों fish curry बनके तैयार है। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।